ओम शांति। आज का विषय है व्यर्थ बोल पर अटेंशन। जैसे कि आज की अव्यक्त मुरली में प्यारे बाप दादा ने समझाया कि हम बच्चों के पुरुषार्थ में जो तीव्रता है, जो गति है, वो कम हो जाने का मुख्य कारण क्या है। दो कारण बाबा ने बताए कि एक तो संकल्प शक्ति, दूसरा वाचा शक्ति। इन दोनों का यथार्थ यूज़ ना कर पाना, यानी हम बच्चे इन शक्तियों को जमा नहीं कर पाते, यूज़ नहीं करते। यूज़ करते हैं तो यूज़ करने से बढ़ता है, जमा होता है, लेकिन हमारा यूज़ के बजाय लूज़ हो जाता है, यानी हमारी शक्तियों की लीकेज होती रहती है, जमा नहीं होता है। तो संकल्प शक्ति जो बाबा ने कहा कि सबसे श्रेष्ठ शक्ति है वो, लेकिन विशेष आज बाबा ने जो अटेंशन खिंचवाया है वो बोल पर खिंचवाया है, व्यर्थ बोलना। तो वाचा शक्ति में भी हम जमा क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि हम बच्चों को यथार्थ रीत रीति यानी मेथड हम नहीं समझ पाते हैं कि मेथड क्या है, कैसे करना है। तो बहुत अच्छी मुरली है आज की, हमेशा की तरह, और बाबा ने बहुत सारे अमूल्य ज्ञान रतन दिए हैं। उसमें विशेष कुछ बिंदुओं को लेंगे। आज बाबा ने बताया कि व्यर्थ बोल में कौन-कौन सी बातें आती हैं। तो बाबा ने कहा, पहला, सीमा से बाहर, लिमिट से ज़्यादा हंसी मजाक करना। तो बाबा ने समझाया कि इस तरह से स्वयं को चेक कर सकते हैं ना कि हमारा कितना जमा है और कितना हमारा लीकेज में जाता है। तो बाबा कहते कि हंसी मजाक यानी जो रमणीकता है, बाबा कहते वो तो बहुत अच्छा गुण है, लेकिन उसमें भी कुछ बातों का ध्यान रखो कि जब हम हंसी मजाक कर रहे हैं तो उसमें रूहानियत होनी चाहिए, अर्थात उससे किसी को फ़ायदा हो, भला हो, उसका लाभ पहुँचे जिसके साथ हम हँसी मजाक कर रहे हैं। फिर समय को देख लें, कौन है, किसके साथ कर रहे हैं, व्यक्ति वो देखें, वायुमंडल देखें, स्थान देखें। तो ऐसे बाबा ने बताया कि हम इन बातों का ध्यान रखें, क्योंकि लक्ष्य तो मर्यादा पुरुषोत्तम बनने का है ना। तो हम मर्यादाओं में नहीं हैं, ईश्वरीय नियमों में हम ढीले हैं, तभी तो शक्ति की लीकेज हो रही है ना। शक्ति की लीकेज का मार्जिन कैसे हो रहा है, वो मार्जिन क्यों है, शक्तियाँ हमारी क्यों नहीं सेव हो रही हैं? इसलिए नहीं हो रही हैं क्योंकि मर्यादाओं में हम लूज़ हैं। तो चेक करेंगे कि क्या हम लिमिट से ज़्यादा हँसी मजाक तो नहीं करते। तो दुनिया वालों से तो हमारा कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता है, क्योंकि उनका हँसी मजाक तो एक अलग ही लेवल का होता है, सबसे निम्न स्तर का होता है। तो वो हमें देखना है कि कहीं उसमें तो रस नहीं लेते, आनंद तो नहीं लेते। चेक करेंगे तो ब्राह्मणों का हँसी मजाक कैसा होना चाहिए जिसमें रूहानियत भरी हो, जो दूसरों को अपलिफ्ट करने वाला हो। फिर सेकंड बाबा ने जो बताया वो था इधर उधर के समाचार को इकट्ठा करके सुनना सुनाना। तीसरा बाबा ने कहा कि सेवा के समाचार और उसके साथ साथ क्या करना, सेवाधारियों की कमज़ोरियों का चिंतन करना। किसी की भी कमज़ोरी का हम चिंतन करेंगे तो वो उसका स्वरूप हम बन जाएँगे, ये पक्की बात है। तो आप इसको स्वीकार कर लें और समझ लें कि अगर आपके अंदर दूसरों की कमज़ोरियों को चिंतन करने का संस्कार है तो आप अपनी स्वयं की उन्नति को रोकने में बाधक हैं। आप अपनी बाधा स्वयं हैं, कोई और नहीं है, क्योंकि जिसका हम चिंतन करेंगे, जिस भी चीज़ का, वैसे हम बनते जाएँगे। क्योंकि जो हम सोचते हैं वो हम आकर्षित आकर्षित करते हैं अपने जीवन में। तो अगर आपका ध्यान किसी की विशेषताओं में ना होकर उसकी कमियों की तरफ सदा रहता है तो वो कमियां आपके स्वरूप में आनी ही हैं। तो आप स्वयं फैसला कर लीजिए कि इसमें घाटा है या फ़ायदा है और आपको क्या करना चाहिए। तो ये बात ध्यान रखेंगे। तभी बाबा कहता है बच्चे तुम्हें सबकी विशेषता को देखना है। तो क्या कोई मुश्किल है? दूसरों की विशेषता क्यों नहीं दिखाई दे रही है? क्योंकि स्वयं की विशेषता हमको पता नहीं है। हम स्वयं स्वमान में नहीं रहते हैं। जब हमें खुद ही नहीं याद रहता है कि हम ब्राह्मण हैं और ब्राह्मण होने का अर्थ क्या है, तो दूसरा हमको भला आधारमूर्त ब्राह्मण कुलभूषण कैसे दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा ना। तो ये है। फिर बाबा ने टॉन्टिंग के लिए भी कहा, तो टॉन्ट करना, जैसे इसमें क्या भावना हो सकती है? अशुद्ध भावना ही होती है, कोई द्वेष की भावना होती है किसी के प्रति। तो इससे, इन सबसे बाबा हमें क्यों बता रहे हैं सारे पॉइंट्स? क्योंकि इससे हमारी शक्ति का नाश होता है। तो ये जमा करने का समय है ना, संगम, संगम है जमा करने का समय। फिर तो सारे टाइम खर्च ही होता है, लेकिन जो जमा करने के समय पे खर्च कर रहे हैं तो क्या उनको बुद्धिमान कहेंगे? क्या बुद्धिमानी कहेंगे? नहीं कहेंगे। तो ये ध्यान देने वाली बात है। तो किसी को भी आप टॉन्ट करते हो तो आप अपनी शक्तियों का लॉस कर रहे हो और उस आत्मा को भी आप अपलिफ्ट नहीं कर रहे हो। हिसाब आपका बन रहा है वो अलग। तो बाबा तो छुड़ाने आए हैं ना हिसाब से कि और सर के ऊपर आपको टोकरी रखनी है हिसाबों की, बंधनों की, या फ्री रहना है, स्वतंत्र रहना है, ये आपको चुनना पड़ेगा। ये चॉइस हमारी है। तो ज़िंदगी में हर जो कर्म हम करते हैं वो हमारी चॉइस है और अपनी चॉइस के लिए हम स्वयं रिस्पॉन्सिबल है। इसी तरह से हम अपने भाग्य का निर्माण स्वयं करते हैं। तो हम आत्मा अपने भाग्य के निर्माता स्वयं हैं। लेकिन कैसे हैं, कैसे लिख रहे हैं हम हर दिन अपना भाग्य? चॉइसेस से। सारे दिन भर में हम जो चुन रहे हैं, जो चॉइस कर रहे हैं कोई भी कर्म करने की, संकल्प, बोल, तो उससे हमारा भाग्य बन रहा है। तो अटेंशन देना पड़े। बाबा ने कहा ना, व्यर्थ व्यर्थ बोल पर अटेंशन देना, डबल अंडरलाइन बाबा ने करवाया आज। तो ये हुआ। फिर बाबा ने कहा अयुक्ति युक्त बोल, जो ब्राह्मणों की डिक्शनरी में नहीं है। तो ऐसा कोई भी बोल जिससे कोई अर्थ नहीं निकलता, जिसका कोई सेंस नहीं है, जिसका कोई सिर पैर नहीं है, जो बेढंगा है, वो उसको कहेंगे अयुक्ति युक्त बोल, जिसमें कोई कारण नहीं था, माने जिसको बोलने के पीछे कोई उद्देश्य नहीं कि किसी का भला हो, कोई अपलिफ्ट हो, किसी को लाभ पहुँचे, तो उसको अयुक्तियुक्त बोल कहेंगे। और बहुत मोटे तौर पर कह सकते हैं, जैसे किसी को एब्यूज़ करना, अपशब्द कहना, वो भी इसमें आ सकता है, लेकिन वो इसकी मोटी परिभाषा है। तो बाबा ने कहा कि ये ब्राह्मणों की डिक्शनरी में है ही नहीं। तो हम सब बच्चे इससे चेक कर सकते हैं कि हम अपनी वाचा शक्ति को बर्बाद कर रहे हैं। तो क्या संगम का समय खुद से पूछेंगे आज हम अपनी शक्तियों को जमा करने का है, बढ़ाने का है, शक्तिशाली बनने का है या अपनी शक्तियों को बर्बाद करने का है, लीकेज करने का है, कमज़ोर बनने का है, ये हमको आज डिसाइड करना ही होगा। तो चेक करेंगे, डिसाइड करेंगे कि अब हमको क्या करना है, शक्तिशाली बनना है या और कमज़ोर बनते जाना है। तो हम इस पर ध्यान दें और हम गहराई से सोचें कि ये सब जो हम करते हैं और अपनी वाचा शक्ति को जो हम बर्बाद करते हैं, उसके मूल में सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा जो ध्यान है वो हमारा स्वयं की तरफ ना होकर आत्माओं की तरफ है। तो यही वो कारण है। ध्यान बहुत बड़ी शक्ति है हमारी, हमारा फोकस वो कहाँ है। जैसे अर्जुन के लिए कहते हैं ना कि उसको चिड़िया की आँख ही दिखाई दी सिर्फ, था तो बहुत कुछ। तो अर्जुन के साथ जो थे उनको तो और भी चीज़ें दिखाई दी, लेकिन उसको सिर्फ आँख दिखाई दी। क्यों? क्योंकि उसका फोकस क्लियर था। तो इसलिए कहते हैं कि अगर आपका ध्यान लक्ष्य को प्राप्त करने में नहीं है तो इससे क्लियर है कि जो और बातें जो अननेसेसरी हैं, जो बाधाएँ हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं, उनकी तरफ आपका ध्यान है। तो जो लक्ष्यबद्ध होता है या जो सफलता मूर्त होता है, ऐसा नहीं होता कि उसके जीवन में बाधाएँ नहीं होती हैं, लेकिन उसका फोकस लक्ष्य पे होता है। तो बाधाएँ कब आई कब गई, थी भी या नहीं थी, उसकी महसूसता नहीं रहती है। लेकिन आपको समझना है कि अगर आपका संपूर्ण ध्यान बाधाओं की तरफ है तो इससे सिद्ध है कि वो लक्ष्य की तरफ नहीं है, तो भला वो कैसे प्राप्त होगा। तो हम जो ये व्यर्थ बोलते हैं और संकल्प शक्ति का, वाचा शक्ति का जो हम ये लॉस करते हैं, जो बर्बाद करते हैं हम अपनी शक्तियों को, इसके पीछे यही है कि हमें बाहर जो भी चीज़ें हैं उनमें रस आता है ना, तो दूसरी आत्माओं के बारे में अगर अच्छी बात भी अगर हम सोचें तो भी हमारा कल्याण हो जाए, लेकिन हम उनकी कमज़ोरियाँ, उनकी बुरी बातों को ही बोलते हैं, गौर करते हैं। तो कचरा उठाने की आदत है ना हमें, कचरा देखने की आदत है। तो गंदगी को अगर देखेंगे तो कैसे बनेंगे और स्वच्छता को देखेंगे तो कैसे बनेंगे। तो हंस बनना है ना, होली हंस बनना है। तो ये सोचने की बात है, ध्यान देने की बात है। तो हमें समझना है, जैसे बाबा ने आज कहा ना कि बाहर के जो रस हैं, जो बोलचाल का रस है और जो अंतर्मुखता का रस है, उसमें रात दिन का फ़र्क है, बहुत बड़ा फ़र्क है। तो अंतर्मुख मुक्ता की गुफा में बैठकर हमको तपस्या करनी है। ये सबसे बड़ा धर्म है ब्राह्मण जीवन का। तपस्या हम बच्चों को करनी है। तो हमें समझना है ना कि ये तो नेचुरल चीज़ है, बाहर झांकना अननेचुरल है, क्योंकि आत्मा तो है ही अंतर्मुखी। माने ये जो मुख है, इसमें जो ये ऑर्गन्स हैं, आँख है, नाक है, कान है, जिससे मैं आत्मा इंफॉर्मेशन लेती हूँ, तो अंदर से बाहर की तरफ यात्रा कर रही हूँ ना मैं आत्मा, तो अंतर्मुखी यानी स्वयं को देखना, मैं जो हूँ, जैसी हूँ, मैं आत्मा हूँ, तो स्व को देखना, आत्मा को देखना, अंतर्मुखी अवस्था। तो ये बहुत प्यारी अवस्था है, ये बहुत श्रेष्ठ अवस्था है। यहाँ पे ही तो ये इन्वेंशन वाली अवस्था है, यहाँ जो साइलेंस की शक्ति है उसी से ही बड़ी से बड़ी इन्वेंशन होती है। तो ये हमको समझना है। हम संसार में भी देखते हैं ना, दुनिया में भी जितने भी बड़े से बड़े इन्वेंशंस हैं, डिस्कवरीज हैं, जो भी हम आज मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी की भी जो भी चीज़ें अच्छी से अच्छी देखते हैं, भले कलयुग में भी, उन सब के दुनिया में वो अगर आई या बनी तो कैसे आई? तो भीतर अंतर्मुखता की गुफा से ही आई ना, बुद्धि से आई। तो सृजन करने की जो ये शक्ति है, ये इसी अवस्था में प्राप्त होती है। तो ये हम बच्चों को समझना है कि हम अपनी वाचा शक्ति को बचाएं, सार स्वरूप स्थिति में रहें, तो हमारे जो भी काम होंगे वो बहुत झटपट होंगे। तो बहुत से लोग ना बात बाबा जो कहते हैं उसको यथार्थ नहीं समझ पाते हैं, अपनी मिक्सिंग कर देते हैं। इस वजह से उन्हें लगता है कि नहीं, कार्य व्यवहार में जब हम आते हैं, लोगों से जब हम बात करते हैं, तो योग में थोड़ा ना बैठा जाता है। बहुत से लोगों को ऐसा देखा है, देखा जाता है, ऐसा सोचते, बिलीव करते कि योग तो मतलब एक जगह पर बैठकर ही किया जा सकता है। अगर हम कार्य व्यवहार में हैं तो हमें, हम योग में नहीं रह सकते, माने फिर अंतर्मुखी कैसे रह सकते हैं, फिर तो बाहर आप बाहरमुखी बनना पड़ेगा। तो बाहरमुखी बनना पड़ेगा, इसका अभिप्राय ये हुआ कि कर्म इंद्रियों से कर्म कराने के लिए करण करावनहार आत्मा कर्मेंद्रियों से कर्म करवाए और फिर न्यारी हो जाए। तो ये है बाहर मुक्ता। बाहर मुक्ता ये नहीं है कि हम अपनी अंतर्मुखी अवस्था को छोड़कर बिल्कुल ही बाहर आ गए, ये तो इम्बैलेंस हो गया ना। लेकिन बहुत से लोग ऐसा समझते हैं कि अगर हम कर्मणा सेवा कर रहे हैं और उस समय आप अंतर्मुखी नहीं हो सकते हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बाबा समझाते हैं ना, लीडरशिप भी क्या है। लीडरशिप का अर्थ ये होता है, लीडर वो नहीं है जो कार्य स्वयं करता है, लीडर वो है जो कार्य करवाता है। तो इसमें गहरी बात है, जैसे बाबा है ना करण करावनहार, करवा के करने वाला। तो ये बात हमको समझनी है कि सार स्वरूप स्थिति में जब हम रहते हैं तो आपके सभी कार्य, चाहे आप कितनी भी बड़ी से बड़ी जिम्मेदारी संभालते हैं, वो झटपट होंगे समर्थ स्थिति के कारण, बाप के सर्व सहयोग के कारण। लेकिन इसके बजाय अगर आप सोचोगे कि नहीं, योग तो एक अलग सब्जेक्ट है, उसको अलग से ही देखेंगे, अभी तो हम कार्य व्यवहार में हैं, लोगों के साथ हैं, अभी योग को छोड़ो, अभी तो बिल्कुल बाहर मुखी होकर हमें चलना है, तो फिर हम, हमने एक अयथार्थ रास्ते को चुन लिया, तो वो रास्ता लंबा भी होगा, उसमें मेहनत भी लगेगी, उसमें शक्तियाँ भी वेस्ट होंगी। तो ये हमको समझना है कि हम यथार्थ रीति कैसे यूज़ करेंगे, अपनी शक्तियों को कैसे बढ़ाएंगे, कैसे जमा करेंगे जब हम बाबा की बात को एक्यूरेटली समझेंगे। ओम शांति।